इस वीडियो में आज आप लोग को इस तरीके से बेडशीट डिज़ाइन बनाकर दिखाने जा रहे हैं। आप इस baby bedsheet, pillow cover, cushion cover, single double कुछ भी बना सकते हैं। बनाना बहुत ही आसान है और बनने के बाद प्यारा भी बहुत लगता है। देख सकते हैं आप, कलर आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। अगर आप लोग हमसे बनवाना है, मंगवाना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। बिना स्किप के पूरा वीडियो जरूर देखेगा, तभी आप लोग को समझ में आएगा। हमने स्टेप बाय स्टेप बना कर बताया है ना आपको व्हाट्सएप पर मैसेज करने की ज़रूरत पड़ेगी, ना आपको कमेंट करने की ज़रूरत पड़ेगी कि हमें समझ में नहीं आया। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट बिना देरी के। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज आप लोग को हम बेबी बेडशीट डिज़ाइन बनाकर दिखाने जा रहे हैं। आप इससे baby bedsheet, pillow cover, cushion cover, single double कुछ भी बना सकते हैं। तो इसके लिए हमने तीन कलर का कपड़ा लिया है। हमने पिंक लिया है, ग्रीन लिया है, वाइट लिया है। तो ग्रीन वाला हमारा ढाई इंच लंबा है और ढाई इंच हमारा ये देखिए चौड़ाई है, तो आठ पीस है। और ये हमारा जो है, और वाइट वाला हमारा जो है ये देखिए साढ़े तीन इंच लंबाई, साढ़े तीन इंच चौड़ाई, पाँच पीसेस है। और पिंक वाला हमारा साढ़े तीन इंच लंबाई, साढ़े तीन इंच चौड़ाई, चार पीसेस है। ये देखिए इस तरीके से हमारा पीसेस है। तो इसको साइड में कर देंगे और जो ये हमारा पिंक कलर का पीसेस है अच्छे तरीके से बराबर कर कर फोल्ड कर लेंगे और बीच से हम कर लेंगे कटिंग। यहाँ से बीच से थोड़ा निशान लगा लेंगे। इससे क्या होगा कि जो हमारा डिज़ाइन बनेगा अच्छे तरीके से फिनिशिंग के साथ बनेगा। तो इसको हमने देखिए इस तरीके से कर लिया। जो ग्रीन वाला पीसेस है उसको अच्छे तरीके से बराबर कर कर फोल्ड करने के बाद में बीच से कटिंग कर, तो ये देखिए हमने निशान लगा लिया इस पर। और फिर हमें ग्रीन वाला पीसेस लेना है और पिंक वाला जहाँ से हमने निशान लगाया था वहीं से रखने के बाद अच्छे तरीके से बराबर कर कर सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए हमने सिलाई कर लिया एक साइड और दूसरी साइड भी सेम ही रखेंगे और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए सिलाई करेंगे। ये देखिए इस तरीके से यहाँ से रखकर और फिर हम ग्रीन के ऊपर से सिलाई करेंगे। तो देखिए हमने सिलाई कर लिया। अब इसको जो एक्स्ट्रा है उसको अच्छे तरीके से बराबर कर कर कटिंग कर देंगे। तो देखिए हम दूसरा पीसेस लेंगे और उसको भी हम जो हमारा पिंक वाला पीसेस है उसके ऊपर ग्रीन वाला रखेंगे और अच्छे तरीके से बराबर कर कर सिलाई कर लेंगे। और ये देखिए यहाँ से भी इसको भी सेम ही करेंगे। जो हमारा पिंक वाला पीसेस है उसके ऊपर ग्रीन वाला रखेंगे और अच्छे तरीके से बराबर करने के बाद में सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए दोनों को हमने सिलाई कर लिया है और इसको इस तरीके से रखेंगे सेम जैसे हमने पहले बता दिया था। तो दो तीन आप लोग को बता दें कि अच्छे तरीके से आप लोग के समझ में आ जाए। तो इसको भी हमें इस तरीके से रखना है सेम ही। तो देखिए हमने सिलाई कर लिया। ये हमारा चार पीसेस बनकर आया है। पहले इसे हमने एक कर लिया था और तीन आप लोग को कर कर बता दिए हैं, नहीं तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता। तो ये देखिए जो एक्स्ट्रा है उसको अच्छे तरीके से बराबर कर कर हमने कटिंग कर लिया इस तरीके से।
इसको भी हमने इसी तरीके से कटिंग कर लिया और अब इसमें हमें वाइट वाला पीसेस लेना है और इसको यहाँ से रखना है। ये देखिए यहाँ से थोड़ा हमारा जो ग्रीन वाला पीसेस है आधा इंच इधर उधर छुटा रहे थोड़ा सा और इसको भी सेम ही रखेंगे और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए सिलाई करेंगे आराम आराम से। तो हमने देखिए सिलाई कर लिया। तीसरे पीसेस में भी सेम ही सिलाई करेंगे। तो देखिए अब इसको हमने सिलाई कर लिया। अब एक एक कर कर कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए हमने कटिंग कर दिया और इस साइड भी सेम ही सिलाई करेंगे। तो देखिए हमने इस साइड सिलाई कर लिया। फिर दूसरे पीसेस में भी हम दूसरी साइड अच्छे तरीके से बराबर करते हुए सिलाई कर लेंगे। और ये देखिए इसमें भी तीसरे पीसेस में भी सेम ही करेंगे। तो देखिए हमने सिलाई कर लिया। अब एक एक कर कर कटिंग कर दे देंगे। तो हमने कटिंग कर दिया। तो ये हमने मतलब दो पीसेस हमने पहले से सिलाई किया था और एक हमने मतलब सॉरी एक पीसेस हमने पहले से कर लिया था और तीन आप लोग को कर कर बता दिए हैं। और जो एक्स्ट्रा है उसको अच्छे तरीके से बराबर कर कर कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए हमने कटिंग कर दिया। तो चार पीसेस ये हमारा ये वाला भी बनकर तैयार हो गया है। चार पीसेस हमारा दूसरा बनकर तैयार हो गया। तो देखिए इतना पीसेस हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो अब इसको हमें वाइट वाला पीसेस लेना है और जो हमारा पिंक वाला पीसेस है दोनों को अच्छे तरीके से बराबर कर कर सिलाई कर देना है। तो देखिए हमें ग्रीन के साइड नहीं रख कर सिलाई करना है, हमें पिंक के साइड रख कर सिलाई करना है। तो ये हमने सिलाई कर लिया। तो ये हमारा एक पट्टी बनकर तैयार हो गया है। और फिर हमें इस तरीके से रखना है इसको और इसको पिंक वाइट दोनों को अच्छे तरीके से मिलाते हुए सिलाई करना है। तो देखिए हमने सिलाई कर लिया और इसको भी दोनों को अच्छे तरीके से बराबर करते हुए सिलाई कर लेना है। तो देखिए हमने सिलाई कर लिया। अब इसको एक एक कर कर कटिंग कर देंगे। तो हमने कटिंग भी कर दिया। तो देखिए इस साइड भी हमने इसको अच्छे तरीके से बराबर कर कर सिलाई कर लिया। दूसरी साइड भी सेम ही इसको रखेंगे और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए सिलाई कर लेंगे। अब इसको हम कर देंगे कटिंग जो एक्स्ट्रा है। ये देखिए हमने कटिंग कर दिया और अब इसको एक एक कर कर हम जॉइंट कर देंगे। तो अच्छे तरीके से हमें जॉइंट करना है, मतलब ध्यान से कि जो हमारा सिलाई है सिलाई पर ही रहे, तभी हमारा जो डिज़ाइन बनेगा अच्छे तरीके से फिनिशिंग के साथ बनकर कंप्लीट हो गया। कलर आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। तो देखिए हमने एक साइड कर लिया, दूसरी साइड भी हम इसको रखेंगे और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए हम सेम ही सिलाई करेंगे।
तो देखिए दोनों साइड हमने सिलाई कर लिया। अब जो एक्स्ट्रा है उसको अच्छे तरीके से बराबर कर कर कटिंग कर देंगे। तो देखिए जो एक्स्ट्रा का है उसको हमने इस तरीके से अच्छे तरीके से बराबर कर कर कटिंग कर देना है। तो देखिए हमने पिंक वाइट ग्रीन को यूज़ किया है कलर। कलर आप अपने हिसाब से, मैंने पहले भी बता दिया है, कलर आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो हमने देखिए पिंक को हम पट्टी लगाएंगे इसमें, तो पिंक का पट्टी लगाना है। आप लोग अगर बनाकर ट्राई करिएगा तो चौड़ाई में आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, दो इंच ढाई इंच अपने हिसाब से कर सकते हैं और एक एक कर कर ज्वाइन कर दीजिए। ये बनने के बाद बहुत ही प्यारा लगता है और ज़रूर बनाकर ट्राई करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगर आप लोग हमसे बनवाना या मंगवाना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। I hope आप लोग को डिज़ाइन पसंद आया होगा और हमारे बताने का तरीका भी आप लोग को समझ में आया होगा। अगर आप लोग को डिज़ाइन पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर करें और जो मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और इसी तरीके से आप लोग देख सकें नई नई वीडियो। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, बाय बाय।